हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल hindi hub पर। कैसे हैं आप सभी? मैं उम्मीद करती हूँ सारे बच्चे ठीक होंगे और अपनी अपनी पढ़ाई करेंगे। तो बच्चों, आप लोगों के लिए एक सबसे परेशानी वाली, सबसे समस्या वाला विषय होता है कि ग्रामर कैसे याद रखें, यानी व्याकरण को कैसे याद रखना है। तो आज की इस क्लास में मैं आपको बताऊंगी कि आपको व्याकरण को पढ़ना कैसे है, आपको व्याकरण को याद कैसे रखना है, और व्याकरण की जो वीडियोस आपको बताए गए, जो क्लासेस मैंने आपको दिखाई हैं, उसमें मैंने व्याकरण के बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक को याद रखने की शॉर्ट ट्रिक्स बताई हैं। तो आपको शॉर्ट ट्रिक्स को याद रखना है। अब आप जब आपकी बुक वाला पार्ट, यानी आपका जो लिटरेचर वाला पार्ट होता है बुक वाला, आप वो पढ़ लेते हो कि बुक का पार्ट पढ़ लिया भाई, प्रश्नोत्तर पढ़ लिया, हो गया। कोई काव्य है, काव्य की व्याख्या पढ़ ली, संदर्भ पढ़ लिया, प्रसंग पढ़ लिया, वो हो गया। वैसे गद्यांश पढ़ लिया, संदर्भ। लेकिन सबसे ज्यादा बच्चे मात खा जाते हैं व्याकरण में, और व्याकरण में हमेशा प्रश्न पूछे जाते हैं, चाहे यूपी बोर्ड हो, चाहे बिहार बोर्ड हो, चाहे एमपी हो, चाहे राजस्थान, आपकी परीक्षाओं में व्याकरण से अब आपको प्रश्न आने ही है, ठीक है। तो आज मैं आपको बताऊंगी कि कैसे आपको व्याकरण को याद रखना है, ठीक है। सबसे पहले तो आप लोगों को एक काम करना है कि प्रीवियस ईयर्स में व्याकरण के जो प्रश्न पूछे गए थे उन प्रश्नों को देख लेना, ठीक है। अब ये क्लास बच-, बोर्ड्स वाले बच्चों के लिए तो बेसिकली है ही, लेकिन वो जो प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं वो भी ध्यान से समझ लें कि उन्हें व्याकरण को कैसे पढ़ना है, ठीक है। सबसे पहले व्याकरण के एक एक टॉपिक को उठाना है। ऐसा नहीं करना कि उसी दिन संधि पढ़ ली, उसी दिन समास पढ़ लिया, उसी दिन अलंकार, नहीं, ये कभी नहीं करना। हमेशा एक एक टॉपिक उठाना है। और सबसे अच्छा है कि भाई जो सिक्स से लेके ट्वेल्थ तक की व्याकरण की बुक है ना, व्याकरण की जो पुस्तक है, ठीक है, कुछ पुस्त-, कुछ व्याकरण तो आप लोगों के पाठ के पीछे भी दिए रहती है, तो याद रखना आप लोगों को सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक की पूरी व्याकरण की पूरी बुक पढ़ना है, ठीक है। अब आप लोगों के दि-, दिमाग में क्वेश्चन आया होगा कि सिक्स से लेके क्यों पढ़ना है, क्योंकि बच्चों सिक्स में आप संज्ञा पढ़ोगे, ठीक है, आपने पढ़ ली संज्ञा, संज्ञा का आपने सिर्फ छोटा सा हिस्सा पढ़ा बेसिक। अब उसके बाद आप संज्ञा के पूरे प्रकार पढ़ेंगे सेवेंथ में, ठीक है। फिर आप एट्थ में क्या पढ़ेंगे, उसके उदाहरण। ऐसे ही ऐसे आप स्टेप बाय स्टेप आप कैसे चलेंगे, स्टेप बाय स्टेप आप पढ़ते जाएंगे, ठीक है। तो आप इसीलिए अगर आपने पहला स्टेप पढ़ लिया, यानी सिक्स क्लास की ग्रामर पढ़ ली, तो आपको सेवेंथ की ग्रामर पढ़ना आसान हो जाएगा, एट्थ की ग्रामर पढ़ना आसान। अगर आपने डायरेक्ट एट्थ में पढ़ना शुरू किया ना, तो आप लोगों के लिए क्या हो जाएगा, समस्या हो जाएगी। क्यों? क्योंकि कई बार क्या होता है, बच्चे ये सोचते हैं कि जो हमारे पेपर में आ रहा है हम बस वही पढ़ेंगे। नहीं, आप लोगों को उससे रिलेटेड सारी बातें पढ़नी है। जैसे मैंने हमेशा आप लोगों को एक बात कही है कि अगर आप कुछ पढ़ रहे हो, अगर कोई भी टॉपिक पढ़ रहे हो, तो सबसे पहले आपको उसको बुक से पढ़ना होगा।
अगर आप एनसीईआरटी, एनसीईआरटी पढ़ रहे हैं तो एनसीईआरटी की आपको पाठ का पूरा चैप्टर पढ़ना होगा, तभी आपको पाठ से संबंधित प्रश्न उत्तर, क्योंकि आपके पाठ में ही प्रश्न छुपे हैं, आपके पाठ में ही उत्तर छुपे हैं। तो आप लोगों को ध्यान रखना है कि पूरा चैप्टर पढ़ना है, ये नहीं करना है कि चैप्टर को शॉर्टकट कर लिया, बिल्कुल क्वेश्चन आंसर याद कर लिया, ये गलती कभी नहीं करनी है। जैसे आप लोगों को पाठ पढ़ना, पूरा लेसन, पूरा चैप्टर बुक से पढ़ना है, बिल्कुल ठीक उसी तरह आप लोगों को ग्रामर भी पढ़नी है, ठीक है, यानी पूरा चैप्टर, किसके क्या नियम है, किसको कैसे याद रखना है, किसके क्या लक्षण है, किसको पहचानने की ट्रिक क्या है, ये सारी चीजें आपको पढ़नी होंगी, ठीक है। तो व्याकरण को सबसे पहले क्या आपसे पढ़ोगे, पहले वर्ण विचार से शुरू कर लो, ठीक है, पहले क्या जान लो, वर्ण विचार, फिर जान लो शब्द विचार, ठीक है, फिर जान लो आप वाक्य विचार। तो आपको क्या करना है, स्टेप बाय स्टेप पढ़ना है पूरा। तो ये फर्स्ट स्टेप हो गया, ठीक है, ये हो गया सेकंड, ये हो गया थर्ड। तो ऐसे पढ़ना है स्टेप बाय स्टेप, ऐसा नहीं करना है कहीं से कुछ भी उठा के पढ़ लिया। मान लो आप लोग अलंकार पढ़ रहे हैं, ठीक है, अब ऐसा नहीं करना है कि अलंकार का उठा लिया सिर्फ अनुप्रास अलंकार और वो पढ़ लिया, नहीं, आपको पता होना चाहिए अनुप्रास अलंकार क्या है या फिर अलंकार क्या है, अलंकार के कितने भेद होते हैं और उन भेदों में से अनुप्रास अलंकार किस भेद के अंतर्गत आना, ठीक है। हम लोगों ने क्या पढ़ा है, अलंकार यानी वो शब्द जो कि काव्य की शोभा बढ़ाते हैं। अब मान लो आप लोगों के विकल्प में ये लिखा ही ना हो काव्य की शोभा बढ़ाना, तत्व लिखा ही ना हो कुछ, या फिर चमत्कार उत्पन्न करना लिखा हो, तो इसमें क्या हो जाएगा, आपको आता है वो टॉपिक लेकिन फिर भी आप कंफ्यूज हो जाएंगे। इसीलिए मैं कह रही हूं आपसे बार-बार कि आपको पूरा टॉपिक पढ़ना होगा। अलंकार क्या है इसको अच्छे से पढ़ना होगा, फिर अलंकार के भेद, शब्द अलंकार, अर्थालंकार और उभय अलंकार, इन तीनों को पढ़ना होगा। फिर आपको तब पता चलेगा कि शब्द अलंकार के बाद आता है आपका अनुप्रास अलंकार। मान लो आपने पहली सीढ़ी नहीं चढ़ी और सीधा तीसरी चौथी सीढ़ी चढ़ ली, तब तो क्या होगा, तब तो आप लोगों को गलत ही चीजें मिलेंगी या फिर चढ़ने में बहुत कठिनाई होगी। इसीलिए शुरुआत करो पहली सीढ़ी से, पहले पढ़ लिया फर्स्ट स्टेप, सेकंड स्टेप, फिर पढ़ लिया थर्ड स्टेप। अगर आपने ऐसे पढ़ा तो आपको व्याकरण में कभी कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। अब हमारा तीसरा सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि व्याकरण में क्या पढ़ना है, परिभाषा। परिभाषा किसी को कभी रटना नहीं है, याद रखना, परिभाषा रटना नहीं है, परिभाषा को ही हम कहते हैं लक्षण, ठीक है। इसे ही हमने कह दिया क्या लक्षण, किसी चीज को पहचानने की ट्रिक, यानी वो लक्षण। मान लो हम पढ़ रहे हैं कोई भी, मान लो अव्ययी भाव समास पढ़ रहे हैं, ठीक है, तो अव्ययी भाव समास की परिभाषा रटना नहीं है, उस परिभाषा को समझने की कोशिश करना है, क्योंकि वो एक क्या है, लक्षण है, उसको याद रखने। फिर सबसे इंपॉर्टेंट है ज्यादा से ज्यादा उसके उदाहरण करना।
व्याकरण को अगर बहुत अच्छे से सीखना है तो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है, यहां से आया। आप मान लो कोई भी टॉपिक, आप मान लो संज्ञा पढ़ रहे हैं तो संज्ञा के आपको ज्यादा से ज्यादा उदाहरण करने होंगे तभी आपको संज्ञा समझ में आएगी। वैसे ही आप अगर सर्वनाम पढ़ रहे हैं, व्याकरण का कोई भी टॉपिक पढ़ रहे हैं, आपको ज्यादा से ज्यादा क्या पढ़ना होगा, उदाहरण पढ़ रहे होंगे। अभी तो आप लोग बहुत ही बेसिक से ग्रामर पढ़ रहे हो, मान लो आप आगे जाके कभी एमए करते हो, पीएचडी करते हो, तब आपको व्याकरण के छोटे-छोटे नियम याद रखने पड़ेंगे, कहाँ पर बिंदी लग रही है, कहाँ पर हलंत लग रहा है, तब आप लोगों को और कठिन लगेगा। इसीलिए अभी आपको क्या करना है, छठवीं से लेकर बारहवीं कक्षा तक की ग्रामर की, व्याकरण की पूरी पुस्तक को पढ़ लेना है, पूरे चैप्टर को पढ़ना है। अगर आप छंद पढ़ रहे हैं तो छंद से संबंधित एक एक बात आपको पढ़नी होगी। ये नहीं करना है कि छंद से मान लो कि मेरे एग्जाम में तो सिर्फ रोला या सोरठा छंद की परिभाषा आ रही है तो मैंने वो पढ़ ली। बहुत सारे बच्चे यहाँ पे गलती कर देते हैं कि भाई आज तो ठीक है आपने दसवीं कक्षा में पढ़ ली, मानो ग्यारहवीं कक्षा में आपको उससे ज्यादा बड़ा बड़े उससे ज्यादा बड़ी परिभाषा आ जाए, तब क्या करोगे, तब आपको पढ़ने में परेशानी होगी। इसीलिए छठवीं में जब बेसिक जब ग्रामर शुरुआत होती है तब से उस ग्रामर को पढ़ना शुरू कर दो। स्पेशली वो लोग जो किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं, आप लोगों के लिए सबसे बेस्ट फंडा ये होगा कि आप छठवीं से लेकर बारहवीं तक की जितनी भी ग्रामर है उस ग्रामर, कैसे कहते हैं कि अगर आप कोई गवर्नमेंट एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हो तो आप सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक की पूरी एनसीईआरटी पढ़ लो, कहते हैं ना, वैसे ही यहाँ पर आपको सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक की पूरी बेसिक ग्रामर पढ़ लेनी है, ठीक है। ग्रामर पढ़ ली, अब ग्रामर में आपसे कहीं से भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं तो आपसे बन जाएंगे। याद रखना कभी भी सफलता की सीढ़ी का कोई शॉर्टकट नहीं होता। अगर आपको सक्सेस चाहिए है तो आपको कभी भी शॉर्टकट नहीं अपनाना है, ठीक है। वैसे ही आपको अगर एग्जाम में बहुत अच्छे मार्क्स चाहिए तो कभी भी शॉर्टकट पे नहीं जाना कि मैंने सिर्फ परिभाषा याद कर ली और बस मेरा काम हो गया। अगर मान लो आप कोई भी रस पढ़ रहे हो तो रस की परिभाषा के साथ साथ उसके उदाहरण भी आते हैं। कुंडलिया छंद पढ़ रहे हो तो कुंडलिया छंद की परिभाषा के साथ साथ उसके उदाहरण आते हैं। तो मैं आप लोगों को एक बहुत अच्छी बात बताऊं कि जब मैं पढ़ रही थी, मेरी बारहवीं कक्षा की परीक्षा थी, हिंदी व्याकरण में मुझे दोहा और चौपाई याद नहीं हो रहे थे। तब मैंने क्या किया, अपने नाना जी के पास बैठे, अब वो बड़े लोग थे, पुराने लोग थे, तो वो ज्यादा चौपाई पढ़ते थे रामायण, ठीक है, तो वो धार्मिक प्रवृत्ति के इंसान थे तो वो उसमें से पढ़ते थे। तब मैंने अपनी समस्या उनको बताई कि मुझे ये छंद या चौपाई याद नहीं हो रहे। तब उन्होंने मोह जवानी मुझे सुनाया था, उन्होंने बोल के सुनाया, मुझे याद हो गया और बिल्कुल एग्जैक्ट वही मेरी परीक्षा में आ गया। तो मुझे वहां से उनसे हेल्प मिली थी। तो हमारा ये बात कहने का कॉन्सेप्ट यही है कि अगर आप लोग क्लासेस देख रहे हो, वीडियो भी देख रहे हो किसी चीज का, तो सुन के आप लोग चीजों को ज्यादा लंबे समय तक याद रखोगे, ठीक है। तो सुनना है, ऐसा नहीं करना फोन रख लिया और साइड से कुछ और करने लगे, नहीं, अगर एक समय पे एक ही काम करना है। और मैं एक बार फिर से रिपीट करूंगी, कभी भी सक्सेस की जो सीढ़ी, सफलता की जो सीढ़ी होती है उसका कोई शॉर्टकट नहीं होता। तो कभी भी इसमें नहीं जाना कि मुझे इसका शॉर्टकट बन जाए, मुझे इसकी ट्रिक, हाँ ट्रिक से याद रखना बहुत जरूरी है, ये यूजफुल होती है जब आप कोई ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस आ रहे हैं, बहुविकल्पीय प्रश्न या एमसीक्यूज देख रहे हैं, उसमें आपको ट्रिक याद रखना है। लेकिन अगर आप पूरी ग्रामर पढ़ना चाहते हो, ग्रामर में बहुत अच्छा बनना चाहते हैं, तो ग्रामर आपको कैसे याद रखनी है, सबसे पहले उसके एक एक पॉइंट को शुरुआत से पढ़ना, सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक की पूरी ग्रामर पढ़ना, ठीक है, क्लियर है। अब दूसरी बात आती है बच्चे, इस, इस बच्चे याद नहीं रख पाते, तो बच्चों याद रखने का सबसे अच्छा तरीका यही है कि लिख लिख के याद करो। मान लो अगर कोई, जैसे मुझे बचपन में छंद याद नहीं होता था, ठीक है, तो मैंने उसको याद तो करना ही था। अब पेपर में तो छंद आते ही आता, कॉपी में तो हम लिख नहीं सकते थे या मुझे याद नहीं हो रहा, तो वहां पे क्या करते थे हम लोग कि लिख लिख के याद रखते थे। तो लिखने की कोशिश की, लिखने से दो काम होंगे, एक तो आपकी राइटिंग ठीक होगी, आपकी जो लिखावट है आपको पता चलेगा कौन सा अक्षर कैसा बनाया जाता है, और आपको आपकी स्पीड भी पता चलेगी, आपकी गति, कि आप कितनी स्पीड से लिख सकते हो परीक्षा में, ठीक है। तो याद रखना मेरी बात कि अगर कोई भी चीज याद नहीं हो रही है तो उसको क्या करना है, लिख के याद करना, ठीक है। दूसरा पॉइंट ये होगा कि अगर मान लो आप लोग कुछ भी लिख रहे हैं, कुछ भी देख रहे हैं, कोई भी वीडियो देख रहे हैं, तो सबसे पहले अच्छी क्वालिटी होती है, अच्छा स्टूडेंट वही है जो नोट्स बनाते हैं। मान लो आप कोई वीडियो देख रहे हैं तो हमेशा आप एक कॉपी पेन लेकर बैठे उस वीडियो को देखते वक्त कुछ ऐसे सेंटेंस आ जाते, कुछ वाक्य ऐसे आ जाते, कुछ शब्द कि जिनके अर्थ आपको नहीं पता होते और आप इतने सारे शब्द याद भी नहीं रख सकते, तो कुछ नोट कर लो। सबसे अच्छी बात होती है कि आपको जो चीज़ समझ में नहीं आ रही है सबसे पहले तो उसको लिख लिख के याद रखो, बार बार देखो, लिख लिख के याद रखो और प्रैक्टिस करते जाओ। जैसे ही मैंने एक वीडियो बनाया था कि भाई जिसकी राइटिंग अच्छी नहीं है, जिसको राइटिंग में दिक्कत होती है लिखावट में, उसको मैंने बताया था कि लिखना है तो ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करो। वैसे ही अगर कोई चीज़ याद करनी है तो ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करो। ऐसा कुछ नहीं है जो आप लोग ना कर पाए, आप लोग अगर चाहो तो सब कुछ कर सकते हो। इतने सारे महापुरुष विद्वान बड़े-बड़े हम लोगों को प्रेरणा देने के लिए कितनी सारी बातें लिख कर लेके गए हैं, बस हम लोगों ने उन बातों को पढ़ लिया, एक कान से सुन लिया, एक से निकाल दिया। नहीं, हमें उन बातों पर अमल करना है। करना है कि नहीं? तो याद रखना, अगर व्याकरण को बहुत अच्छे से पढ़ना है, समझना है, तो सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक की पूरी बुक है जो व्याकरण की, उस व्याकरण को पढ़ो, व्याकरण के हर एक नियम को पढ़ो और जो जैसा बताया जा रहा है उस नियम को याद रखो। अगर लग रहा है कि किसी का उदाहरण याद नहीं हो रहा, सबसे पहले व्याकरण को समझने का, याद रखने का सबसे अच्छा तरीका यही है कि ज्यादा से ज्यादा उसके उदाहरण याद रखो। अगर आपने उदाहरण, मान लो संज्ञा के आपने दस उदाहरण देख लिए, सर्वनाम के दस, रस अलंकार के, मान लो आपका उपमा अलंकार आ गया, ठीक है, तो अगर आपने उपमा अलंकार के दस उदाहरण पढ़ लिए तो दस में से कोई एक तो आपको याद रहेगा ना, कोई एक याद रहेगा तो वो एक आपकी परीक्षा में आ जाएगा। तो इस तरीके से आपको याद रखना है व्याकरण, ठीक है, क्लियर है। चलिए तो जल्दी से इस वीडियो को अपने सारे दोस्तों के साथ शेयर करो, उनको बताओ कि Priyanka Ma'am का कहना है अगर व्याकरण को बहुत अच्छे समझना है तो सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक की पूरी व्याकरण पढ़ना है, लिख लिख के देखना है, ज्यादा से ज्यादा उदाहरण करने हैं और कुछ भी शॉर्टकट नहीं अपनाना है, यानी पूरा टॉपिक पढ़ना है, पूरा चैप्टर पढ़ना है, ठीक है। चलिए तो मिलते हैं हम हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, बाय बाय, टेक केयर।